Hello friends, welcome to my YouTube channel study board plus with Prashant. Friends, aaj ki video में हम बात करने वाले हैं Cube Resistance कैलकुलेशन। जैसे कि फ्रेंड आप देख पा रहे हैं, हमने एक क्यूब बनाया हुआ है और इस क्यूब का हमें Equivalent Resistance निकालना है। फ्रेंड मैं आपको एक बात बता दूं कि इस तरह के क्वेश्चन आपको हर तरह के एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं, चाहे आप इलेवेंथ या ट्वेल्थ या फिर आईआईटी का एग्जाम देखें या फिर एम्स मेडिकल के एग्जाम देखें या फिर गेट का एग्जाम देखें या फिर कोई भी आपका स्टेट गवर्नमेंट एग्जाम, सब में आपको इस पैटर्न के ऊपर क्वेश्चन मिल जाते हैं। और आप एक चीज और आपने गौर की होगी इन क्वेश्चंस में, जो रेजिस्टेंस होता है सभी का, हर ब्रांच का रेजिस्टेंस इक्वल होता है, या तो वन ओम दे देंगे या फिर आर दे देते हैं या फिर एक्स दे देंगे या फिर टेन के दे देंगे या हंड्रेड के दे देंगे। इस तरह के सभी रेजिस्टेंस आपको इक्वल मिलेंगे। और फ्रेंड्स एक चीज़ और आपने देखा होगा, इसमें तीन केस बनते हैं, तो इस सभी तीनों केस मैंने अलग बना लिए हैं। और केमिस्ट्री में फ्रेंड्स आपने पढ़ा होगा इलेवंथ ट्वेल्थ में कि किसी को Edge Centered बोलते हैं, Edge Centered या Face Centered Cube या Body Centered Cube, तो उनके जो नाम होते हैं किस तरह से देते हैं वो भी मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा इस वीडियो में। और प्लस हम इसको पूरा KVL के थ्रू सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले फ्रेंड देख लेते हैं किस सिस्टम ऑफ क्यूब को हम कौन सा नाम देते हैं। तो फ्रेंड मैंने एक क्यूब ले लिया है आपके सामने। फ्रेंड ये क्यूब का एक फेस है ऊपर जो आप देख पा रहे हैं। अगर इस फेस की इस पॉइंट और इस पॉइंट की अगर मैं बात करूं तो ये डायगोनल्स होंगी फेस की। अगर हमें रेजिस्टेंस, Equivalent Resistance कैलकुलेट करना है फेस की डायगोनल पे, ये फेस की जो डायगोनल है, तो हम उसे बोलते हैं face centred, T E R E D, face centred. जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये फेस है और इसकी हम डायगोनल, फेस की डायगोनल पे कैलकुलेट कर रहे हैं तो हम बोलेंगे Face Centered. अगर हम इसी चीज को हम, ये फेस है और फेस की किसी एज पे कैलकुलेट करेंगे, ये एज है इन दोनों पे या फिर इन दोनों पे या फिर इन दोनों पे, तो अभी मान के चलिए इस पॉइंट पे निकालना और इस पॉइंट पे हमें Equivalent Resistance, तो हम इसे बोलते हैं Edge Centered. ये देखिए ए और बी फेस की हमने एज पे निकाला, E D G edge centred, E D G E edge centred. और फ्रेंड्स अगर जो पूरा क्यूबॉइड है इसकी डायगोनल के अक्रॉस हम कैलकुलेट करेंगे, मतलब ये वाला पॉइंट ये और ऊपर वाला ये पॉइंट, जैसे कि आप देख पा रहे हैं सर्किट में ये पूरे क्यूबॉइड की डायगोनल है, इन पर अगर हम Equivalent Resistance कैलकुलेट करेंगे तो हम इसे बोलते हैं Body Centered. अभी जो हमने अपना क्वेश्चन लिया हुआ है उसमें हमें Equivalent Resistance कैलकुलेट करना है ए और बी पॉइंट जो कि डायगोनल्स हैं, मतलब कि Body Centered Cube के लिए हमें Equivalent Resistance कैलकुलेट करना है। फ्रेंड्स ये जो क्यूब है इसका Equivalent Resistance कैलकुलेट करेंगे आज हम KVL मेथड से। काफी सारे लोगों को फ्रेंड डाउट रहता है KVL मेथड अप्लाई करने में कॉम्प्लेक्स नेटवर्क में, क्योंकि कई सारी इक्वेशंस बनती हैं और काफी डाउट्स आते हैं KVL को अप्लाई करने में। तो फ्रेंड्स आज मैं आपके KVL से सारे डाउट क्लियर कर दूंगा और इस कॉम्प्लेक्स नेटवर्क में कैसे KVL अप्लाई करते हैं वो भी आपको बता दूंगा। आइए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको क्या करना है, एक वोल्टेज सोर्स मान लीजिए V, और जहां से आपको कैलकुलेट करना है इस पॉइंट से, वहां से एक वायर दे दीजिए, और किस पॉइंट तक निकालना है आपको ए पॉइंट तक, तो यहां से भी आप एक वायर दे दीजिए।
ये प्लस माइनस वोल्टेज सोर्स के पोलरिटीज हो गई, प्लस से करंट आ रहा है आई, और KVL में आप एक चीज जानते हैं, जो करंट निकलता है उतना ही करंट आना चाहिए, तो यहाँ से कहीं से आई करंट आ रहा होगा। ये पहला कॉन्सेप्ट होता है। अब फ्रेंड आप देख पा रहे हैं नेटवर्क में one ohm resistance, one ohm resistance, one ohm resistance, तीन ब्रांच हैं, एक दो तीन, और करंट आई आ रहा है, रेजिस्टेंस इक्वल है तो इक्वली डिवाइड होगा करंट। तो यहाँ भी करंट आई बाई थ्री जाएगा, इस पॉइंट पे भी आई बाई थ्री जाएगा और इस पॉइंट पे भी आई बाई थ्री जाएगा। एक चीज हम फ्रेंड जानते हैं जो KVL का दूसरा पॉइंट है, सेकंड पॉइंट, इसको नोट कर लेना आप, current entering positive leaving negative, ये आपका आई बाई थ्री आ गया, मतलब E N T E R I N G, entering current क्या होगा आपका पॉजिटिव और लीविंग वाला नेगेटिव। ये सेकंड पॉइंट है KVL का, बस इतना ही KVL और कोई कुछ नहीं है। अब फ्रेंड ये आई बाई थ्री है, दो ब्रांच में डिवाइड हो रहा है, एक इसमें और एक इसमें। I by three equal resistance है तो ये हाफ डिवाइड हो जाएगा, यहाँ पे आई बाई सिक्स आएगा प्लस माइनस और यहाँ भी आई बाई सिक्स आएगा। क्यों? क्योंकि इक्वल रेजिस्टेंस है, total current I by three है, इसे टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। अब ये वाला करंट आई बाई थ्री, ये भी दो ब्रांच में डिवाइड हो रहा है, यहाँ भी आई बाई सिक्स और इस पॉइंट में भी आई बाई सिक्स। सेम फ्रेंड ये वाला करंट आई बाई थ्री दो ब्रांचेज में डिवाइड हो रहा है, तो इसमें भी आई बाई सिक्स और इसमें भी आई बाई सिक्स। अब फ्रेंड ये करंट आई बाई सिक्स और एक करंट ये आई बाई सिक्स, दोनों यहाँ पहुंच गए और इसमें ऐड होंगे। तो अब एक चीज देखना फ्रेंड, ये ब्रांच एक इस तरह से आ रही है और दो ब्रांच ऐसे हैं जिसमें यहां से करंट आ रहा है आई बाई सिक्स और यहां से करंट आ रहा है आई बाई सिक्स, ये आउटपुट मिलेगा तो दोनों का सम हो जाएगा ये आउटपुट। ये आपका थर्ड पॉइंट है KVL का। तो जैसे कि ये करंट आई बाई सिक्स आ रहा है और ये भी आई बाई सिक्स आ रहा है, तो यहाँ पे इस पॉइंट पे आने के लिए ऐड हो जाएंगे एरो की डायरेक्शन से, तो इन दोनों को मैं ऐड कर दूंगा, ये बनेगा I by three plus minus. Similarly friend अब ये वाला करंट आई बाई सिक्स यहाँ आ रहा है, ये यहाँ पहुंच चुका है आई बाई सिक्स, और ये वाला करंट आई बाई सिक्स यहाँ आ चुका है, इस ब्रांच में ऐड हो जाएंगे सेम कॉन्सेप्ट से, तो यहाँ मिलेगा हमें आई बाई थ्री। केवल आपको कॉन्सेप्ट देखना है कैसे एंटरिंग कर रहा है, कहां से लीव कर रहा है। अब ये वाला करंट देखिए फ्रेंड्स आई बाई सिक्स और यहां से आई बाई सिक्स आ रहा है, ये भी आई बाई सिक्स हो गया, इस पे ही मिलेंगे सेम कॉन्सेप्ट, ये दोनों का सम हो जाएगा, यहां मिलेगा I by three plus minus, यहां भी आई बाई थ्री आ चुका है आपका। अब फ्रेंड इस ब्रांच में आई बाई थ्री, इस ब्रांच में आई बाई थ्री और इस ब्रांच में आई बाई थ्री, और इधर से करंट आउट हो रहा है तो तीनों का समीशन हो जाएगा, ये हमें आई मिलेगा। तो जो हमने पहला पॉइंट बोला था total current Entering equals to current leaving, ये हमारा KVL पूरा रूल फॉलो हो चुका है। अब फ्रेंड कुछ नहीं करनी है, हमें इक्वेशन बनानी है और सॉल्व करना है। तो मैं ये वाला लूप ले लूंगा, सिंपल सा ये लूप, ये वोल्टेज सोर्स है V माइनस प्लस, लिखने का तरीका देख लीजिए फ्रेंड, अब इक्वेशन बनाने का, प्लस वी, ये ऐसे गया, plus minus leaving, ओ एंटरिंग प्लस लीविंग नेगेटिव, तो कैसे लिखेंगे, प्लस माइनस, आगे वाला नेगेटिव लिखते हैं, तो minus I by three into one ohm, one ohm resistance है। फिर ये प्लस माइनस, तो ये माइनस लिखेंगे अपन I by six into one, फिर ये plus minus minus I by three into one, और ऐसे करके आ गया इक्वल्स टू जीरो। तो ये हो जाएगा V equals to I by three plus I by six, मैंने उधर भेज दिया, प्लस आई बाई थ्री। यहाँ पे हम एलसीएम लेंगे six, two I plus I plus I, sorry two I, तो ये हो जाएगा V equals to five I by six. इसका मतलब अगर मैं इसको नीचे ले लूं तो V by I equals to हो जाएगा फाइव बाई सिक्स, और यही आपका आंसर है। V by आई क्या होता है, रेजिस्टेंस, तो रेजिस्टेंस आ गया इसका फाइव बाई सिक्स ओम। कितना आया, resistance equals to five by six ohm. यहाँ दिख नहीं पा रहा होगा इसलिए मैंने ऊपर लिख दिया। तो फ्रेंड्स आपको ध्यान रखना है कि अगर इक्वल रेजिस्टेंस है तो जो आपका करंट है वो इक्वली डिवाइड हो जाएगा हर ब्रांच में, और उसी के थ्रू आप अपना पूरा करंट डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए नेटवर्क में। चेक करने के लिए आपको एक चीज ध्यान रखनी है, जो करंट एंटरिंग हो रहा है वही करंट लीविंग होना चाहिए। लास्ट में अगर वो आ गया तो आपका KVL आपने सही अप्लाई किया है। फिर इक्वेशन बनाने के लिए आपको क्या करना है, पहले वोल्टेज सोर्स लीजिए, फिर प्लस माइनस, माइनस को इंडिकेट कर दीजिए यहाँ पे, और अपना पूरा सॉल्व कर दीजिए सिस्टम को। इस तरह से फ्रेंड आप सिंपली किसी भी सर्किट को सॉल्व कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं एक Short Trick की, जो हम तीनों सर्किट में अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड Short Trick के लिए आपको क्या करना है, एक चीज याद रखना है फ्रेंड आपको, इस तरह से आप लिखिए ई एफ बी। याद करने के लिए आप कैसे भी कर सकते हैं, ई फेसबुक या फिर इलेक्ट्रॉनिक फेसबुक। उसके बाद आप यहाँ पे एक डैश खींचिए, तीन डैश ले लीजिए, और जिस तरह से मैं नंबर लिख रहा हूं उस तरह से आप लिखिए। यहाँ आएगा one two three four five six और सेवन। ये आपका सॉल्व हो गया तीनों केसेस। ये ओम ओम ओम। जो बॉडी सेंटर्ड का आंसर आएगा आपका इस वाले क्वेश्चन जब यहाँ पे होगा resistance five by six, Face Centered जब इन दो कंडीशन पे होंगे तो आपका आंसर आएगा थ्री बाई फोर, और जब एज पे होंगे तो एज आपका आंसर आएगा सेवन बाई ट्वेल्व। इस Short Trick के थ्रू आप डायरेक्टली तीनों को याद रख सकते हैं। पर फ्रेंड मैं चाहूंगा आपको अगर Short Trick भूल जाओगे, कंफ्यूजन हो जाएगी, आपने ई इधर कर दिया एफ इधर कर दिया, पूरा आपके नंबर चले जाएंगे, नेगेटिव मिलेंगे। ये आपको याद रखना है, अगर नहीं रख सकते हो याद तो आप KVL अप्लाई कीजिए, सिंपली आंसर निकालिए। एक चीज और मैं बता दूं फ्रेंड, ये वाला KVL केवल आप इसी नेटवर्क में यूज कर सकते हैं, बॉडी सेंटर्ड में। आप इनमें लगाएंगे तो आंसर गलत होगा। क्यों? क्योंकि KVL Complex network में जब भी अप्लाई करते हैं जब आपकी सिमेट्री हो, और अगर मैं यहाँ से इसे कट करूंगा तो सिमेट्री मिल रही है, लेकिन इन दो पॉइंट में हम कट करेंगे तो सिमेट्री नहीं मिलेगी ना, इसमें तो मिल ही नहीं रही है। जब भी आपका नेटवर्क सिमेट्रिकल होगा तो आप KVL अप्लाई कर सकते हैं, इन दो में नहीं। और ये आपकी Short Trick है। फ्रेंड, अगली वीडियो में एक और दोबारा इसी यही क्वेश्चन लूंगा जिसमें आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा, उस ट्रिक के थ्रू आप तीनों क्वेश्चन या फिर कैसा भी नेटवर्क हो, कितना भी कॉम्प्लेक्स, डायरेक्टली आप सॉल्व कर सकते हैं उसका answer equivalent resistance without short trick. अगर याद सकते हैं, याद कर सकते हैं फ्रेंड इस Short Trick को तो अच्छा है, लेकिन मोस्टली पहले आप अपना KVL स्ट्रॉन्ग कीजिए, KVL के थ्रू सॉल्व कीजिए, जिससे आपके ऑल नेटवर्क सॉल्व करने की कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, और उसके बाद आप इसे Short Trick के थ्रू करिए। तो फ्रेंड्स, अगर आपका इसके बाद भी कोई डाउट बचता है तो कमेंट सेक्शन में बताइए। और जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि अगली वीडियो में एक ऐसी कॉन्सेप्ट लेके बताऊंगा आपको, कैसा भी कॉन्सेप्ट क्रिटिकल नेटवर्क हो आप इजीली उसको सॉल्व कर सकते हैं, Equivalent Resistance उसका कैलकुलेट कर सकते हैं। जब तक के लिए अगर Friends video अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, and friends please don't forget to Subscribe my Channel. Thankyou.